माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, कार्तिक मास में जो Ekadashi शुक्ल पक्ष में आती है, सनातन धर्म में उस Ekadashi का बहुत महत्व है। इस Ekadashi को Devuthani Ekadashi, Devuthani Ekadashi या प्रबोधिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, दीपावली के बाद ये Ekadashi आती है और जैसा कि हम सभी जानते हैं, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi, जिसे देवशयनी एकादशी के नाम से जानते हैं, उस दिन भगवान श्री हरि विष्णु योग निद्रा में चले जाते हैं। तो चातुर्मास में पूरे चार महीने तक किसी भी प्रकार के शुभ या मांगलिक कार्य नहीं होते हैं, जिस समय में भगवान श्री हरि विष्णु योग निद्रा में होते हैं। तो कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi के दिन जब भगवान श्री हरि विष्णु जागृत अवस्था में आते हैं तो इसे Devuthani Ekadashi कहा जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के जागने के बाद तुलसी का विवाह कराया जाता है शालिग्राम स्वरूप के साथ। भगवान श्री हरि विष्णु का जो शालिग्राम स्वरूप है, उनका विवाह तुलसी के साथ कराया जाता है और इसके साथ ही सभी प्रकार के मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जिस समय में भगवान श्री हरि विष्णु क्षीर सागर में चार माह तक शयन करते हैं, उस समय में किसी भी प्रकार के शुभ या मांगलिक कार्य सनातन धर्म में वर्जित माने गए हैं। तो न तो इस समय में कोई विवाह होते हैं, न मुंडन, जनेऊ इत्यादि कार्य होते हैं, यहाँ तक कि गृह प्रवेश भी इस दौरान नहीं किया जाता है। और जब भगवान श्री हरि विष्णु योग निद्रा से बाहर आते हैं Devuthani Ekadashi पर, तो भगवान श्री हरि विष्णु के जो शालिग्राम स्वरूप हैं, उनका विवाह तुलसी के साथ कराने के बाद सभी प्रकार के शुभ और मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इसलिए सनातन धर्म में Devuthani Ekadashi बहुत महत्वपूर्ण मानी गई है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि साल 2021 में Devuthani Ekadashi Kab hai, Ekadashi की तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और पारण का शुभ समय क्या होगा, किस प्रकार से आज हमें भगवान श्री हरि विष्णु की आराधना करनी चाहिए, कौन से विशेष कार्य करने चाहिए जिससे कि भगवान श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से हमारे घर में विराजित हो, माँ तुलसी का आशीर्वाद प्राप्त हो हमें और शालिग्राम का आशीर्वाद प्राप्त हो और इस व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो। इसके लिए आज क्या विशेष करना चाहिए, ये समस्त जानकारी मैं आपको आज की वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर अपलोड होने वाली जो नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। बात करें Devuthani Ekadashi के महत्व के बारे में, तो इस Ekadashi के दिन तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है। बहुत से लोग अपने घर में तुलसी का विवाह कराते हैं पूरे धूमधाम से। तुलसी के वृक्ष की, तुलसी के पौधे की शालिग्राम के साथ सामान्य शादी जैसे होती है, धूमधाम से कराई जाती है, बिल्कुल उसी प्रकार से ये विवाह भी संपन्न कराया जाता है। ऐसा माना जाता है कि तुलसी विष्णु प्रिया है, इसलिए देवता जब जागते हैं तो सबसे पहली प्रार्थना हरिवल्लभा तुलसी की ही सुनते हैं।
तुलसी विवाह का सीधा अर्थ ये होता है कि तुलसी के माध्यम से भगवान का आवाहन करना। शास्त्रों में कहा गया है कि जिन दंपतियों के कोई कन्या नहीं होती है, वे अगर जीवन में एक बार भी तुलसी का विवाह संपन्न करा लेते हैं तो कन्यादान का पुण्य उन्हें प्राप्त होता है। इसलिए आज के दिन तुलसी विवाह का विशेष महत्व माना गया। अब बात करते हैं कि देव उठनी एकादशी साल 2021 में कब है, Ekadashi की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत हमें कब करना है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या है और आज हमें क्या विशेष करना चाहिए जिससे कि इस व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो। Ekadashi की तिथि प्रारंभ हो रही है 14 नवंबर को प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तालीस मिनट पर और तिथि समाप्त हो रही है प्रातःकाल छह बजकर उनतालीस मिनट पर 15 नवंबर के दिन। तो व्रत हमें कब करना है? व्रत हमें करना है 14 नवंबर को, दिन रविवार होगा। पारण का शुभ समय क्या होगा देख लेते हैं। दोस्तों, पारण का समय इस बार दोपहर में एक बजकर दस मिनट से लेकर तीन बजकर उन्नीस मिनट तक है। हरिवासर समाप्ति का समय दोपहर एक बजे तक है। और जैसा कि हम सभी जानते हैं, Ekadashi व्रत में जो पारण किया जाता है हरिवासर की समाप्ति के बाद ही किया जाता है। समाप्त हो रहा है पंद्रह नवंबर को दोपहर एक बजे। तो पारण किया जाएगा दोपहर में एक बजकर दस मिनट से लेकर तीन बजकर उन्नीस मिनट के बीच में। ये शुभ मुहूर्त है, इसी शुभ मुहूर्त में हमें पारण करना चाहिए। दोस्तों, Ekadashi के व्रत में भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा की जाती है। माँ लक्ष्मी के साथ भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा Devuthani Ekadashi पर करने से माँ लक्ष्मी का श्री हरि विष्णु सहित स्थिर वास हमारे घर में होता है। इसलिए जब आप Ekadashi की पूजा करेंगे तो श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की एक साथ पूजा करेंगे। और जैसा कि दीपावली पर हम पूजा करते हैं माँ लक्ष्मी की, तो गणेश जी के साथ पूजा करते हैं। तो जब भगवान श्री हरि विष्णु जागृत अवस्था में आते हैं तो श्री हरि विष्णु और लक्ष्मी की संयुक्त पूजा करनी चाहिए। और आज के दिन दोस्तों माँ तुलसी का भी विशेष पूजन किया जाता है। तुलसी और शालिग्राम का विवाह संपन्न कराया जाता है। तो अगर आप विवाह संपन्न कराते हैं अपने घर में, अत्यंत ही श्रेष्ठ है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो भी आज के दिन माँ तुलसी की विशेष रूप से पूजा करें। सभी प्रकार की जो सुहाग की सामग्रियां होती हैं वो अर्पित करना चाहिए माँ तुलसी को। और आज के दिन दोस्तों माँ तुलसी को सिंदूर अर्पित करना चाहिए। जैसे कि हम पूजा करते हैं प्रतिदिन तो तुलसी में सिंदूर नहीं लगाया जाता है, पीला चंदन लगाया जाता है। लेकिन आज के दिन यानी कि Devuthani Ekadashi के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के स्वरूप शालिग्राम के साथ तुलसी का विवाह संपन्न कराया जाता है। तो ऐसे में पूरी तरह से श्रृंगार किया जाता है माँ तुलसी का। लाल चुन्नी अर्पित करें, चूड़ियाँ अर्पित करें, इसके साथ ही मेहंदी जरूर अर्पित करें और सिंदूर माँ को अर्पित किया जाता है। मतलब सोलह सामग्री आप चाहें तो माँ तुलसी को अर्पित कर सकते हैं। आज विधि विधान से अगर आप तुलसी पूजन करते हैं, भगवान श्री हरि विष्णु के साथ तुलसी का पूजन करते हैं, तो इतने मात्र से ही आपके जीवन की समस्त कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। उठनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की जब पूजा की जाती है तो इससे समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। आज के दिन मंदिर में दीपदान करना चाहिए। किसी भी मंदिर में, जो आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, अगर श्री हरि विष्णु का मंदिर हो तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है।
लेकिन अगर श्री हरि विष्णु का मंदिर ना हो तो शिव मंदिर हो, बजरंगबली का मंदिर हो या माता रानी का भी मंदिर हो, तब भी आप वहाँ दीपदान करें। पीपल वृक्ष के नीचे दीपदान करना चाहिए। इसके साथ ही अगर आंवले का वृक्ष हो तो वहां पर भी दीपदान करें। आज के दिन दीपदान का विशेष महत्व होता है। बहुत से लोग आज घर के मुख्य द्वार पर दीपों से सजाते हैं ताकि भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हमें प्राप्त हो और भगवान श्री हरि विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का प्रवेश हमारे घर में। तो इसके लिए आज विशेष रूप से दीपदान करना चाहिए। घर की छत पर भी दीपदान कीजिए, अपने घर में अखंड दीपक जरूर जलाइए। वो जैसे कि मैं हर Ekadashi पर आपको कहती हूँ कि अखंड दीपक घर में प्रज्वलित करने से संपूर्ण फल प्राप्त होता है Ekadashi व्रत का। तो हर Ekadashi पर तो हमें जलाना ही चाहिए, लेकिन अगर आप हर Ekadashi पर नहीं भी जलाते हैं, आज के दिन जरूर जलाइए। आज के दिन दीपदान का विशेष महत्व होता है। कार्तिक मास में Devuthani Ekadashi पर जो भी भक्त दीपदान करते हैं भगवान श्री हरि विष्णु के निमित्त, उन्हें सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है और अंत समय में मरणोपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो Devuthani Ekadashi का सनातन धर्म में बहुत विशेष महत्व माना गया है। आज के दिन अगर आप व्रत करते हैं अत्यंत ही श्रेष्ठ है। अगर आप व्रत नहीं करते हैं तो भी आज विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन कीजिए। सुबह भी पूजन करें, शाम को भी पूजन करें और हो सके तो आज दान जरूर दीजिए। जो लोग व्रत करते हैं वो जरूर दान करते हैं, लेकिन जो लोग व्रत नहीं करते हैं उन्हें भी आज के दिन दान जरूर करना चाहिए। दान कहाँ करें? दान आप ब्राह्मण को कर सकते हैं, पुजारी को कर सकते हैं, किसी मंदिर के पुजारी को या किसी ज़रूरतमंद की मदद कर सकते हैं आप। इस समय में जैसे कि सर्दियों का मौसम चल रहा है तो ऊनी वस्त्रों का दान करना बहुत श्रेष्ठ होगा। कंबल का दान किसी भी ज़रूरतमंद को करते हैं, किसी गरीब को करते हैं, तो इससे आपको बहुत अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होती है। आज का दिन अगर आप दान करते हैं, पवित्र नदियों में स्नान करते हैं तो कोटि गुना फल की प्राप्ति होती है, जन्म जन्मांतर तक सुखों की प्राप्ति होती है। लोग सभी Ekadashi का व्रत नहीं करते हैं, जैसे कि प्रत्येक मास में दो Ekadashi आती हैं। अगर आप किसी भी Ekadashi का व्रत नहीं करते हैं तब भी आपको Devuthani Ekadashi का व्रत अगर करें आप तो आपको संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आज आपको व्रत जरूर करना चाहिए अगर आप बाकी Ekadashi का व्रत नहीं भी करते हैं तो। तो संभव हो तो जरूर आज Ekadashi का व्रत करें। चौदह नवंबर को रविवार को Devuthani Ekadashi है, बहुत ही पुण्य फल देने वाली Ekadashi है। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी सिद्ध होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर अच्छी लगी हो आज की वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।